इंटरनेट के आविशकार के वक्त शायद ही किसी ने ये सोचा होगा कि आने वाले समय में इसकी हुकूमत सारी दुनिया में राज करेगी 21 सदी के निर्मार में इंटरनेट और डिजिटल टेकनोलिजी का बड़ा योगदान रहा है और भारत में डिजिटाइजेशन का हाथ था में लंबे लंबे डेंग भरता राज गुजराद इस बात की पक्की मिसाल है गुजराद की रगरग में विकास दौरता है और राज के गाव और पंचायते इससे महरूम नहीं है इसी विकास और दूरदर्शिता का एक अनोखा उधारन देखने को मिलता है कच्छ के मुंद्रा जिले के समागोगा ग्राम में पिछले कुछ सालों में अनेक पुरसकार जीतने वाली इस पंचायत ने अपने जिले में स्मार्ट फिलेज बनकर एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है प्रधान मंत्री के डिजिटल इंडिया के सपने को नजर में रखते हुए कुछ साल पहले इस गाउने अपने निवासियों के लिए मुफ्त सारवजनिक वाइफाई और पूरे गाउं में CCTV लगवाने का प्रबंद किया इन सुविधाओं का लाव गाउं के हर निवासी को बिना किसी रोकटोक और भेदभाव के मिला CCTV और Wi-Fi के अलावा गाउं के सभी मुख्य रास्तों पर LED लाइट्स का भी प्राड़त किया गया गाउं की मुख्य लाइन से अलग गाउं में बिजली ना होने के समय भी यह लाइट्स गाउं को रोशन रखती है और अंधेरे में सुरक्षा प्रदान करती है आज पूरे गाउं को लाव देने वाली इन सुविधाओं का विचार गाउं के सरपंच को कुछ साल पहले आया ख्याल पर अमल करते हुए उन्होंने अपने गाउं को डिजिटल इंडिया और स्मार्ट इंडिया के साथ जोडने का निरने लिया एक मेरा दोस्त की दुकान है वहाँ पर एक चोरी होई थी चोरी डिटेक्शन हो गई तो मैंने उस दोस्त को पूछा बई ये चोरी कैसे डिटेक्शन होई उसने बताया कि मेरी दुकान में सिसी टीव लगे हुए इसलिए वो चोरी डिटेक्शन हो गई तो मैंने बताया कै इसे हुई तो उसने बताया मेरे को उसमें 15 दिन का अंदर रहता था इसलिए उसने बताया कि ऐसे हो गई मेरे को उस दिन भी सोच में आ गया ऐसा मैंने विचार कर लिया कि मैं जैसे भी पावर में आऊँगा इसी कारे को पूरा करने के लिए यह प्रस्ताव ग्राम सभा में रखा गया शिरुवाती आशंकाओं के बावजूद इन्हें अपने लोगों का पूरा-पूरा सहयोग मिला लेकिन उन दुविधाओं को मिटाने के लिए सभी से एक जुठो कर बात करना अत्याधिक जरूरी था दीरे दीरे लोगों को इन सुविधाओं के हित के बारे में आश्वस्त किया गया आज जब सारी दुनिया इंटरनेट के माध्यम से जुड़ी है और इसके फायदों का लाब उठा रही है जाहिर सी बात है कि गाउं में भी अब इसका उप्योग किया जाना है गाउं की इस महत्वकांशा को पूरा करने के लिए अगला कदम इस कारे के लिए धनराशी इकत्रित करना था ग्राम सभा में प्रस्ताव पारित होने के बाद गाउं में इस विशे को लेकर काफी उच्साह था सरकार ने इस धनराशी को तीन सूत्रों से इकठा किया पहला सूत्र भारत सरकार द्वारा विभिन स्कीमों के तहट दिये गए पंचायत पंड से, दूसरा गाउं के हित में सोचने वाले विभिन डोनर से, और तीसरा टैक्स के रूप में लगाये गए मामुली मगर बेहत लाबकारी टैक्स से. गाउं के इस विकास में भागेदार बनने की इच्छा और टैक्स की मामुली बढ़त होने के कारण गाउं वासियों ने यह टैक्स अपनाया और अपने गाउं की प्रगिती के स्तर को और आगे बढ़ाया. गाउं में CCTV और वाइफाई की सुविधा होने के कारण समागोगा में कई बदलाव देखने को मिले, जहां एक तरफ CCTV ने गाउं में हो रही चोरियां और अन्यासामाजिक गतविधियों पर सेध लगाई, वहीं दूसरी तरफ यही CCTV गाउं के लोगों में खास तोर पर महिल काफी कम थी, CCTV आने के बाद प्रशिक्षर केंदर के अंदर और वहां तक पहुचने वाले रास्तों पर CCTV के द्वारा निगरानी की जाने लगी, कुछ ऐसा ही असर गाउं के स्कूलों में भी देखा गया, जहां CCTV की मौजूदगी के बाद से हर क्लास की कतिविधी पर एक प स्मार्टफोन के साथ यहां वाई-फाई जोन ना केवल मनुरंजन के साधन बने हैं, बलकि गाउं को जागरुग रखने में और लोगों के बीच देश-विदेश की जानकारी देने में भी इन केंदरों ने अपनी भूमिका निभाई है सरकारी और पंचायत फंड पर इस वाई-फाई सर्विस का बहुत ज़्यादा असर ना पड़े, इसके लिए पंचायत ने 100 रुपे साल का मामली सा टैक्स पंचायत के बासियों पर डाला, गाउने यह टैक्स सर्व सम्मती से स्विकार किया सीसी टीवी और वाई-फाई के अलावा, पंचायत का एक और बेहत महत्वपूर कदम था, पंचायत के लोगों के घर तक पंचायत पहुँचाना इस कदम के चलते टैक्स कलेक्शन जैसी कई योजनाएं, पंचायत ने कारिवध्य तरीके से लोगों के घरों तक पहुँचाई पंचायत के कुछ टी में, लगातार गाउं में जाकर लोगों के घरों तक या सुविधा पहुँचाती है इससे ना केवल पंचायत के फंड को लगातार टैक्स कलेक्ट करने में आसानी होती है बलकि इसके अलावा पंचायत को लगातार काम वासियों से जुड़े रहने का अवसर भी प्राप्त होता है समा गोगा में अविस्माई तरीके से सामुदाइक भागिदारी देखने को मिली गावासियों के उत्साह के चलते समा गोगा में बहुत जल्द वाइफाई जोल्स, सीसी टीवी कैमरास और डिज्टल टेक्नोलजी का आगमन हुआ जिससे बच्चे, नौजवानों और खासकर औरतों के चेहरों पर भरपूर मुस्कान आई जब देश का हर इंसान एक विक्सित, स्वेम, निर्मित और प्रगतिशील समाज के सपने देखता है तो खुशियों के दर्वाजे अपने आप खुलते चले जाते हैं गुजरात के समागोगा की यह कहानी देश के भविश्य की एक उज्वल तस्वीर दिखाती है जो प्रयास समागोगा ने टेक्नोलोजी के साथ किये उनके नतीजे सकारात्मक और प्रिरित करने वाले है